Hi guys, this is Prachi Gupta and I welcome you all. Microsoft Excel series का आज हमारा थर्ड सेशन है। इस सीरीज के पहले के वीडियोस अगर आपने नहीं देखे हैं तो उन्हें जरूर देखें और मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को subscribe करें और वीडियो को एंड तक देखें। लास्ट सेशन में हमने basic worksheet related operations discuss किया था, जैसे worksheet कैसे क्रिएट करते हैं, सेव करते हैं, worksheet कैसे कॉपी करते हैं, कैसे डिलीट करते हैं, डेट worksheet को हम कैसे हाइड करते हैं, कैसे अनहाइड करते हैं और workbook को हम कैसे क्लोज करते हैं और कैसे ओपन करते हैं। आज के सेशन में हम worksheet editing related operations discuss करेंगे, जैसे हम डेटा कैसे इंसर्ट करते हैं, फॉर्मूला कैसे इंसर्ट करते हैं, हम डेटा को कैसे मूव करते हैं worksheet पे, डेटा हम डिलीट कैसे करते हैं, कॉपी कैसे करते हैं, पेस्ट कैसे करते हैं, worksheet पे हम डेटा कैसे फाइंड करते हैं, कैसे रिप्लेस करते हैं और हम worksheet पे स्पेलिंग चेक कैसे करते हैं और स्पेशल सिंबल्स और कैरेक्टर्स को हम कैसे इंसर्ट करते हैं worksheet पे। तो आइए शुरू करते हैं आज का सेशन। तो हम स्टार्ट करते हैं excel एप्लीकेशन। हम सर्च बॉक्स में टाइप करते हैं excel और excel ऐप पे हमने डबल क्लिक किया और यहाँ पे हम Blank workbook ओपन करेंगे। तो हमने Blank workbook पर डबल क्लिक किया, ये Blank workbook ओपन हो गया। Microsoft Excel में एक शीट पे टोटल कितने सेल्स हो सकते हैं? टोटल सेल्स हो सकते हैं total number of rows multiplied by total number of columns. तो एक शीट पे टोटल रोज होते हैं ten lakh forty eight thousand five hundred and seventy six multiplied by total columns. Total columns होते हैं sixteen thousand three hundred and forty eight. तो एक शीट पे टोटल इतने सेल्स होते हैं, total number of rows multiplied by total number of columns. ये हो गए rows ten lakh forty eight thousand five hundred and seventy six rows हो गए और टोटल कॉलम्स हो गया sixteen thousand three hundred and eighty four. तो टोटल सेल्स इतने हो सकते हैं, इतने होते हैं एक शीट पे और हर सेल में हम थर्टी टू थाउजेंड कैरेक्टर्स एंटर कर सकते हैं। हर सेल में हम, एक सेल में हम थर्टी टू थाउजेंड कैरेक्टर्स एंटर कर सकते हैं। इन्हें हम सेल कहते हैं। ये जो रेक्टेंगुलर बॉक्सेस आप देख रहे हैं ना, ये सेल्स हैं, ये सारे सेल हैं। अब हम सेल में डेटा कैसे इंसर्ट करते हैं, excel शीट में हम डेटा कैसे इंसर्ट करते हैं। तो हमें जिस भी सेल में डेटा इंसर्ट करना है हम नॉर्मली उस सेल को सेलेक्ट करेंगे और अपना जो भी डेटा हमें इंसर्ट करना है, टेक्स्ट वैल्यू या नंबर वैल्यू हमें जो भी डालना है हम वो डाल सकते हैं। सेल में डेटा हम टेक्सचुअल भी डाल सकते हैं और नंबर डेटा भी डाल सकते हैं। अब हम ऐसा करते हैं, हम इस शीट पे कुछ हम डेटा एंटर करते हैं, हम एम्प्लॉय डेटा एंटर करते हैं। तो हम सबसे पहले ले लेते हैं सीरियल नंबर, फिर ले लेते हैं एम्प्लॉय का नाम, फिर उसकी सैलरी और टैक्स का परसेंटेज। टैक्स परसेंटेज की एम्प्लॉय की सैलरी का कितना परसेंट टैक्स डिडक्ट होना है और यहाँ पे टैक्स अमाउंट।
हम फर्स्ट एम्प्लॉय का डेटा डालते हैं। एम्प्लॉय का नेम डाल लिया हमने राधा, सैलरी डाल ली हमने फाइव थाउजेंड, टैक्स का परसेंटेज डाल लिया टेन और टैक्स का अमाउंट हम बाद में कैलकुलेट करेंगे फॉर्मूला यूज़ करके। नेक्स्ट एम्प्लॉय का डेटा डालते हैं हम राहुल, सैलरी डाल ली सिक्स थाउजेंड, टैक्स का परसेंटेज डाल लिया फिफ्टीन, टैक्स का अमाउंट हम कंप्यूट करेंगे। थर्ड एम्प्लॉय श्याम डाल लिया, सैलरी डाल ली हमने सेवन थाउजेंड, टैक्स डाल लिया हमने टेन परसेंट, फिफ्टीन परसेंट डाल लिया। तो डेटा एंटर करना बहुत सिंपल है, हमें जिस भी सेल में डेटा इंसर्ट करना है हम उस सेल को सेलेक्ट करेंगे और डेटा हम टाइप करना शुरू कर देंगे। अब हमें यहाँ पे टैक्स अमाउंट कंप्यूट करना है, हमें यहाँ पे एक फॉर्मूला फिट करना है। टैक्स अमाउंट हम कैसे कंप्यूट करेंगे? अगर हमें राधा का टैक्स अमाउंट कंप्यूट करना है तो हम राधा की सैलरी का ये जो टैक्स का परसेंटेज है हम वो यहाँ पे फॉर्मूला यूज़ करके निकालेंगे। तो फाइव थाउजेंड का टेन परसेंट हमें यहाँ पे कंप्यूट करना है। राधा के टैक्स अमाउंट के लिए हमें फाइव थाउजेंड का हमें टेन परसेंट कंप्यूट करना है। तो उसके लिए हमें इस सेल में, हमें ई सिक्स सेल में हमें फॉर्मूला एंटर करना है। तो फॉर्मूला एंटर करने के लिए हम यूज़ करते हैं फॉर्मूला बार। ये है फॉर्मूला बार। तो फॉर्मूला हमेशा इक्वल टू साइन से स्टार्ट होता है। तो यहाँ पे हम डालेंगे इक्वल टू साइन और फिर हमें जो भी फॉर्मूला एंटर करना है, हमें राधा के, राधा का टैक्स अमाउंट कैलकुलेट करना है तो राधा की सैलरी मल्टीप्लाइड बाय उसका टैक्स का परसेंटेज डिवाइडेड बाय हंड्रेड। तो राधा का जो टैक्स अमाउंट है वो हो गया फाइव हंड्रेड। तो राधा को फाइव थाउजेंड का टेन परसेंट टैक्स देना है विच इज़ फाइव हंड्रेड। तो ये हमने यहाँ पे फॉर्मूला यूज़ करके कंप्यूट किया। ठीक इसी तरह से हम राहुल का भी टैक्स अमाउंट निकाल सकते हैं। तो राहुल का टैक्स अमाउंट निकालने के लिए हमने सेल को सेलेक्ट किया, जिस सेल में भी हमें फॉर्मूला इंसर्ट करना है हमने उस सेल को सेलेक्ट किया, फॉर्मूला बार में गए, इक्वल टू साइन लगाया, इक्वल टू साइन एंटर किया, उसके बाद राहुल की सैलरी, फिर मल्टीप्लिकेशन का साइन, उसके बाद फिफ्टीन ले लिया राहुल का परसेंटेज, टैक्स का परसेंटेज, फिर इन सबको हमने डिवाइड कर दिया हंड्रेड से, इन सबको हमने डिवाइड कर दिया हंड्रेड से। तो इस तरह से हम फॉर्मूला यूज़ करते हैं। ठीक इसी तरह से हम श्याम का भी टैक्स अमाउंट कंप्यूट कर लेंगे। तो श्याम का जो टैक्स अमाउंट वाला जो सेल है हमने वो सेल सेलेक्ट किया, फिर फॉर्मूला बार में गए, इक्वल टू साइन एंटर किया, फिर उसके श्याम की सैलरी सेलेक्ट कर ली, मल्टीप्लाइड बाय श्याम का टैक्स का percentage and whole divided by hundred. इन सबको हमने हंड्रेड से डिवाइड कर दिया श्याम का टैक्स अमाउंट कंप्यूट करने के लिए। तो श्याम का टैक्स अमाउंट भी आ गया। तो इस तरह से हम फॉर्मूला बार में इस तरह से हम फॉर्मूला इंसर्ट करते हैं।
अब हमें डेटा को मूव करना है। फॉर एग्जांपल अगर हमें ये डेटा मूव करना है, जो एम्प्लॉय डेटा है हमें वो यहाँ से मूव करके हमें इधर कहीं पे लेके जाना है, शीट पे दूसरे एरिया पे लेके जाना है, तो हम क्या करेंगे, पहले हम उस डेटा को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के लिए हम माउस यूज़ करेंगे। माउस से हमने जो सबसे पहला सेल है डेटा का हमने उसको सेलेक्ट कर लिया, फिर माउस को हमने ड्रैग किया। ड्रैग करके जितना भी डेटा हमें चाहिए हम उसको सेलेक्ट कर लेंगे। ये पूरा डेटा रीजन हमने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद अब हम राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से कट ऑप्शन है उसको सेलेक्ट करेंगे। अभी हमने डेटा कट कर लिया। अब हमें जहाँ भी पेस्ट करना है डेटा, जहाँ भी मूव करना है, हम वहाँ जाके उस सेल को सेलेक्ट करेंगे और वहाँ पे राइट क्लिक करके हम ये पेस्ट ऑप्शन है हम इस पर क्लिक करेंगे। तो ये देखिए डेटा हमारा यहाँ पे पेस्ट हो गया, मतलब यहाँ से हमने डेटा को कट करके इधर मूव कर लिया। तो इस तरीके से हम डेटा को मूव करते हैं। अब हमें अगर डेटा डिलीट करना है, फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे कुछ डेटा टाइप किया हेलो वर्ल्ड, अब हमें इसको डिलीट करना है। तो डिलीट करने के लिए हमारे पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन तो ये कि हम हमें जिस भी सेल का डेटा डिलीट करना है या जितना भी डेटा डिलीट करना है हम उतना रीजन सेलेक्ट कर लेंगे और हम राइट क्लिक करके यहाँ पे एक डिलीट ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे तो डेटा डिलीट हो जाएगा। अभी देखिए मैंने डिलीट पे क्लिक किया, डेटा डिलीट हो गया। दूसरा ऑप्शन है कि हम डिलीट बटन जो कीबोर्ड में होता है हम उस कीबोर्ड बटन को यूज़ करके भी डेटा डिलीट कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे लिखा हेलो, अब मैं इसे कीबोर्ड का डिलीट बटन यूज़ करके डिलीट करती हूँ। तो सिंपली मैंने हेलो को सेलेक्ट कर लिया माउस से और फिर मैंने डिलीट बटन प्रेस किया तो ये डेटा डिलीट हो गया। अब ये डेटा अगर हमने हम हमें पूरा का पूरा रो डिलीट करना है, फॉर एग्जांपल अगर मल्टीपल कॉलम्स में डेटा लिखा है, हेलो यहाँ लिखा है, वर्ल्ड यहाँ लिखा है, excel यहाँ लिखा है, अब हमें ये पूरा डेटा डिलीट करना है, मतलब पूरा का पूरा रो ही डिलीट करना है हमें, तो वो हम कैसे करेंगे? तो सिंपली हम इस रो को सेलेक्ट करेंगे, माउस से हम इस रो को सेलेक्ट कर लेंगे और राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन है, हम इसे प्रेस करेंगे तो ये पूरा का पूरा रो ही डिलीट हो गया। तो डिलीट करना बहुत ही सिंपल है। अभी तो हमने कट करके डेटा को यहाँ मूव किया, अब हमें इस डेटा को कॉपी करना हो किसी दूसरे एरिया में, हमें मूव नहीं करना हो, हमें कॉपी करना हो, तो हम क्या करेंगे? सबसे पहले हम डेटा को सेलेक्ट करेंगे, माउस से हमने डेटा सेलेक्ट कर लिया जितना भी डेटा हमें कॉपी करना है। उसके बाद हम इस डेटा को कॉपी करेंगे, राइट क्लिक और ये कॉपी ऑप्शन है, इसे हम कॉपी कर लेंगे। कॉपी कर लिया हमने और हमें जहाँ भी डेटा को कॉपी करना है वहाँ हम क्लिक करेंगे, वो सेल सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे। और दूसरा तरीका है हम कीबोर्ड यूज करके भी कॉपी कर सकते हैं। कॉपी करने का शॉर्ट की होता है control C, press control plus C. Keyboard में कंट्रोल बटन और सी बटन को हम एक साथ प्रेस करेंगे कॉपी करने के लिए, टू कॉपी। और पेस्ट करने के लिए शॉर्ट की होता है कंट्रोल वी।
Control plus V button. Keyboard में कंट्रोल प्लस वी बटन दोनों को हम एक साथ पेस्ट, एक साथ प्रेस करेंगे पेस्ट करने के लिए। कीबोर्ड में हमें ये वाले बटन्स मिलेंगे, control button and C button copy करने के लिए और control button and V button paste करने के लिए। तो अभी मैं आपको ये प्रैक्टिकली भी करके बताती हूँ। हमें ये डेटा कॉपी करना है तो इसे हमने सेलेक्ट कर लिया और मैंने कंट्रोल और सी बटन को एक साथ प्रेस किया कॉपी करने के लिए। अब हमें यहाँ पेस्ट करना है तो मैं कंट्रोल और वी बटन को एक साथ प्रेस किया तो यहाँ पे पेस्ट हो गया। तो कंट्रोल सी कॉपी करने के लिए और कंट्रोल वी पेस्ट करने के लिए हम यूज़ करते हैं। अब हम इस excel शीट में कुछ भी सर्च करना चाहते हैं तो वो हम कैसे करेंगे, तो उसके लिए हमारे पास excel में फाइंड एंड रिप्लेस ऑप्शन है। तो उस ऑप्शन के लिए हम जाएंगे होम टैब में, फिर हम जाएंगे एडिटिंग पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे फाइंड एंड सेलेक्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम फाइंड ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे। तो हमें ये विंडो अपीयर होगा। अब हमें इस शीट पे जो भी टेक्स्ट सर्च करना है वो टेक्स्ट हम यहाँ टाइप कर देंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर हमें यहाँ पे राहुल सर्च करना है तो हमने यहाँ पे राहुल टाइप कर दिया और हम करेंगे नेक्स्ट। तो इस शीट में जहाँ जहाँ भी राहुल होगा वो टेक्स्ट, वो सेल हाईलाइट हो जाएगा। तो हमने फाइंड नेक्स्ट किया तो ये यहाँ पे राहुल वर्ड था, राहुल टेक्स्ट यहाँ था, तो ये sheet B nine B nine cell यहाँ हाईलाइट हो गया। अब हम फिर से नेक्स्ट करते हैं। अब राहुल वर्ड यहाँ पे जे टेन सेल में था तो ये जे टेन सेल भी हाईलाइट हो गया। अब हम फिर नेक्स्ट करेंगे। अब राहुल टेक्स्ट यहाँ पे के थ्री सेल में भी था तो ये के थ्री सेल भी हाईलाइट हो गया। और हमें अगर सारे सारे ही टेक्स्ट जहाँ जहाँ भी राहुल अगर हमें सारे ही फाइंड करने हैं एक साथ तो यहाँ पे हम फाइंड ऑल करेंगे। तो पूरे शीट में जहाँ जहाँ भी राहुल टेक्स्ट अपीयर हो रहा होगा वो पूरा यहाँ पे लिस्ट आ जाएगी हमें। तो पूरे शीट में तीन सेल में राहुल टेक्स्ट अपीयर हो रहा है तो तीनों सेल की डिटेल यहाँ पे आ गई। पहला है ये के थ्री सेल, दूसरा है ये बी नाइन सेल और तीसरा है जे टेन सेल। तो इस तरह से हम फाइंड ऑप्शन यूज़ करके शीट में किसी भी टेक्स्ट को फाइंड कर सकते हैं। अब हमें अगर किसी टेक्स्ट को किसी दूसरे टेक्स्ट से रिप्लेस करना है तो उसके लिए है रिप्लेस ऑप्शन। तो हमें जिस भी टेक्स्ट को रिप्लेस करना है, फॉर एग्जांपल अगर हमें राहुल को रिप्लेस करना है तो हमने यहाँ पे राहुल टाइप कर दिया और हमें राहुल को रिप्लेस करना हो किसी और नाम से, फॉर अगर हमें राम से रिप्लेस करना हो राहुल को, तो यहाँ पे राहुल को हमने राम से रिप्लेस करने के लिए डाल दिया। तो जहाँ जहाँ भी राहुल टेक्स्ट अपीयर होगा पूरे शीट में वहाँ वहाँ वो रिप्लेस हो जाएगा राम से। तो अब यहाँ पे हम रिप्लेस ऑल कर देते हैं। तो ये देखिए all done, we have made three replacements, मतलब तीन जगह राहुल टेक्स्ट अपीयर हो रहा था जो राम से रिप्लेस हो गया।
तो ये देखिए यहाँ पे राहुल था तो यहाँ पे राहुल राम से रिप्लेस हो गया, फिर यहाँ भी राहुल राम से रिप्लेस हो गया और यहाँ भी राहुल राम से रिप्लेस हो गया। और यहाँ पे ये डिटेल भी दिखा रहा है कि कहाँ कहाँ रिप्लेस हुआ। के थ्री सेल में रिप्लेसमेंट हुई एक राहुल की राम से, फिर बी नाइन सेल में हुई, फिर जे टेन सेल में हुई। तो इस तरीके से find and replace option work करता है। फाइंड एंड रिप्लेस विंडो को ओपन करने के लिए हम एक शॉर्ट की भी यूज़ कर सकते हैं, उसका शॉर्टकट है कंट्रोल एफ। अगर हम कंट्रोल एफ प्रेस करेंगे तो find and replace window open हो जाएगा। तो हम शॉर्टकट की यूज़ करके भी फाइंड एंड रिप्लेस विंडो को ओपन कर सकते हैं। मैं यहाँ लिख देती हूँ press control plus F to open find and replace window. Microsoft Excel में स्पेलिंग मिस्टेक्स को चेक करने का भी ऑप्शन है, वो ऑप्शन अवेलेबल है रिव्यू टैब में। तो वो ऑप्शन एक्सेस करने से पहले हम पहले कुछ स्पेलिंग मिस्टेक कर लेते हैं। ऐसा करते हैं, हम यहाँ नाम नेम की स्पेलिंग हम गलत कर देते हैं, एन ए एम ए कर देते हैं। तो अभी हमने यहाँ पे नेम की स्पेलिंग गलत कर दी। अब ये रिव्यू टैब में यहाँ पे ये स्पेलिंग ए बी सी ये ऑप्शन है, हम इस पर क्लिक करेंगे। इसके लिए शॉर्टकट भी अवेलेबल है, वो है एफ सेवन की। हम एफ सेवन की प्रेस करके भी स्पेल चेक विंडो ओपन कर सकते हैं। तो अभी हम इस ए बी सी ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और ये देखिए हमने यहाँ पे नेम की स्पेलिंग गलत लिखी है एन ए एम ई, तो ये यहाँ पे पहले ये हाईलाइट हो गया एन ए एम ए। तो ये कह रहा है कि N A M A this word is not there in dictionary. तो हमें अगर इग्नोर करना है तो हम इग्नोर कर सकते हैं इस, इस एरर को, और अगर हमें करेक्ट करना है तो हम करेक्ट कर सकते हैं। इन सजेशंस में से कुछ हम चूज़ कर सकते हैं। तो हम ये फर्स्ट सजेशन चूज़ कर लेते हैं एन ए एम ई और हम इसको चेंज कर देते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे ये करेक्ट हो गया। अब ये नेक्स्ट स्पेलिंग एरर पे चला गया जो है राधा। तो ये कह रहा है कि राधा भी, ये वाला वर्ड भी डिक्शनरी में अवेलेबल नहीं है। तो इन सजेशंस में से अगर हमें कुछ चूज़ करना है तो हम चूज़ कर सकते हैं। तो हम राधा का आर हम कैपिटल कर सकते हैं, तो हम इसको चेंज कर देते हैं। अब नेक्स्ट है श्याम, पर हमें पता है कि श्याम हमने ये नाम है तो हमने ये सही लिखा है तो हम इसे इग्नोर कर सकते हैं। और हम चाहें तो हम सारे एरर को भी इग्नोर कर सकते हैं, जितने भी एरर्स हैं तो हम इग्नोर ऑल पे भी क्लिक कर सकते हैं। और अगर हम किसी स्पेलिंग को, किसी वर्ड को हम डिक्शनरी में ऐड करना चाहते हैं तो हम उसे यहाँ से ऐड भी कर सकते हैं। तो नेक्स्ट टाइम से वो एज एन एरर नहीं आएगा। तो इस तरीके से हम स्पेल चेक फीचर यूज़ कर सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट excel, Microsoft Excel का स्पेलिंग्स चेक करने के लिए।
अगर हमें कोई सिंबल इंसर्ट करना हो या कोई स्पेशल कैरेक्टर इंसर्ट करना हो जो कीबोर्ड में अवेलेबल नहीं है तो उसके लिए हम सिंबल्स ऑप्शन यूज़ करेंगे। सिंबल्स ऑप्शन अवेलेबल है इंसर्ट टैब में। हम जाएँगे इंसर्ट टैब में और लास्ट में ये देखिए सिंबल्स ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे और हम सिंबल्स ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे तो हमें ये विंडो मिलेगा। अब हमें इसमें से जो भी सिंबल इंसर्ट करना है हम उसे सेलेक्ट कर लेंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर हमें ये एरो एरो इंसर्ट करना है, ये राइट वर्ड एरो इंसर्ट करना है, तो हमने ये सेलेक्ट कर लिया और हम क्लिक करेंगे इंसर्ट पे तो वो एरो इंसर्ट हो जाएगा। और अगर हमें स्पेशल कैरेक्टर इंसर्ट करना है तो यहाँ से हमें जो भी स्पेशल कैरेक्टर इंसर्ट करना है वो कैरेक्टर हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे बहुत सारे स्पेशल कैरेक्टर्स अवेलेबल है, उस कैरेक्टर को हम सेलेक्ट करके हम इंसर्ट पे क्लिक करेंगे तो वो कैरेक्टर इंसर्ट हो जाएगा। अभी मैं आपको सिंबल इंसर्ट करके दिखाती हूँ। अभी हमने ये राइट वर्ड एरो सेलेक्ट किया और हमने ये इंसर्ट पे क्लिक कर दिया तो ये देखिए यहाँ श्याम के आगे ये एरो यहाँ इंसर्ट हो गया। तो हमें जहाँ भी सिंबल इंसर्ट करना है हम वो सेल सेलेक्ट करेंगे और फिर हम जाएँगे सिंबल्स पे और सिंबल्स पे क्लिक करेंगे और जो भी सिंबल इंसर्ट करना है, अगर हमें डिवीजन का साइन इंसर्ट करना है तो हमने यहाँ से डिवीजन का साइन सेलेक्ट कर लिया और हमने ये इंसर्ट पे क्लिक कर दिया। तो ये देखिए यहाँ पे ये डिवीजन का साइन इंसर्ट हो गया। अगर हमें यहाँ पे कोई और सिंबल इंसर्ट करना है तो हम यहाँ से सिंबल ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। अगर हमें ये प्लस माइनस ये इंसर्ट करना है तो हमने ये सेलेक्ट किया और हमने ये इंसर्ट पे क्लिक कर दिया तो ये देखिए यहाँ पे प्लस माइनस दोनों इंसर्ट हो गया। तो इस तरह से हम सिंबल्स या स्पेशल कैरेक्टर्स इंसर्ट करते हैं excel शीट में। आज के सेशन में हमने समझा कि हम शीट पे डेटा इंसर्ट कैसे करते हैं, फॉर्मूला कैसे इंसर्ट करते हैं, शीट पे डेटा हम मूव कैसे करते हैं, कॉपी कैसे करते हैं, पेस्ट कैसे करते हैं, हम डेटा शीट पे डिलीट कैसे करते हैं, हम शीट पे कोई भी टेक्स्ट को कैसे फाइंड करते हैं, कैसे रिप्लेस करते हैं, हम शीट पे स्पेल चेक कैसे करते हैं, स्पेशल सिंबल्स या स्पेशल कैरेक्टर्स को हम शीट पे कैसे इंसर्ट करते हैं। तो आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा। तो आज के सेशन में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नए टॉपिक के साथ। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा share करें, चैनल को subscribe करें और bell icon दबाना ना भूलें। Thanks for watching.